रविवार को गुरुग्राम में फरूख नगर के अंदर तीन मंजिला बिल्डिंग ताश के पत्तों की तरह बिखर कर गिर गई, जिसके बाद यहां के आसपास के रहने वाले लोगों ने पुलिस को सूचित किया, जिसके बाद पुलिस और एनडीआरएफ की टीम यहां पर पहुंच गई। जानकारी के मुताबिक यहां पर चार लोग इस मलबे के नीचे दबे हुए थे, जिसके बाद एनडीआरएफ और पुलिस की टीम ने यहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया और उसके बाद वहां से लोगों को निकाला गया, जिसमें तीन लोग मृत पाए गए और एक व्यक्ति को यहाँ के नागरिक अस्पताल में पहुंचाया गया। पहले हम आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाना चाहेंगे कि पहले आप यहाँ पे देखिए कि किस प्रकार यहाँ पे जो बिल्डिंग है बिल्कुल खराब हालत में गिरी पड़ी है। यहाँ पे कैसे बड़े बड़े लेंटर यहाँ पे गिरे हुए हैं। और पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा ये कुछ यहाँ पे जो काम करते हैं लोग, उनकी यहाँ पे पेंट पड़ी है, तो वहीं यहाँ पे काम कर रहे लोगों के जूते भी यहीं पर पड़े हैं। और एक ही मैं आपको खास चीज दिखाना चाहूंगा, ये सामने एक फ्रिज पड़ा है, जिसको देख के कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकता कि ये कोई फ्रिज पड़ा होगा। इससे हम ये चीज जरूर कह सकते हैं कि जब ये तीन मंजिला जो बिल्डिंग है ये नीचे गिरी, उस समय जो नीचे दबे हुए लोग होंगे उनका क्या हाल होगा, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस प्रकार इस फ्रिज की इतनी बुरी हालत हो चुकी है तो उन लोगों का क्या हाल हुआ होगा। इसी बीच यहाँ पे और भी चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ जो कंबल पड़े हैं कुछ यहाँ के रहने वाले लोगों के, और वहीं यहाँ पे बाइक भी थी और टायर भी थे यहाँ पे। तो हम आपको ये बता दें कि यहाँ पे जैसे ही ये बिल्डिंग गिरी, यहाँ पे धमाका हुआ, आसपास के आए हुए लोगों, आसपास के जो गांव के लोग हैं, तो उनसे उन्होंने सीधा यहाँ पुलिस को कांटेक्ट किया, पुलिस को बुलाया। पुलिस को बुलाने के बाद जब यहाँ पता चला कि यहाँ तीन से चार लोग इस मलबे के नीचे दबे हुए हैं, उसके बाद एनडीआरएफ की टीम को यहाँ पे बुलाया गया, जिसने यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। आपको ये बता दें कि रेस्क्यू ऑपरेशन काफी लंबा चला, जो कि परसों शाम से लेकर कल शाम तक चला, जिसके बाद से यहाँ से लोगों को निकाला गया। और लगातार यहाँ पे पुलिस के जो प्रशासनिक अधिकारी थे और यहाँ पे जितने भी नेता थे वो यहाँ पे आए और यहाँ पे मौके का जायजा लिया उन्होंने। तो चलिए चलते हैं यहाँ पे जो आसपास के लोग रह रहे हैं उनसे बातचीत करते हैं और उनसे जानते हैं कि ये पूरा हादसा कैसे हुआ। चलिए कुछ लोगों से बातचीत करते हैं यहाँ पे, कब हुआ ये हादसा और कैसे हुआ?
ये भाई परसों हुआ था। या बारिश आ रही थी, बारिश की वजह से ढस लिया नीचा ने। आ, ये टूट गई, इसके नीचे लोग दब गए। फिर चार, एक यहाँ तो लिकाड़ है और तीन यहाँ तो लिकाड़े हैं। फिर मशीन वगैरह चल रही है, जब ये सफा करे जब ये बंदा लिकाड़े हैं।
एक बंदा जीत निकाला।
एक बंदा जीतता है और तीन बाकी मर गए।
किस चीज़ की फैक्ट्री थी यहाँ पे और क्या काम होता था?
यह डीलक्स कंपनी थी, इसके लिए बंदा काम नाइट के बंदे थे वे।
अच्छा,
वे सो रहे थे, उसके नीचे जब ही दब गए।
कितनी पुरानी बिल्डिंग थी ये?
कई साल पुरानी थी।
तो जो लोग यहाँ से जिनकी डेथ हुई है, जो मरे हैं, वो इसी गांव के रहने वाले थे या बाहर के थे?
बाहर के।
बाहर के रहने
हाँ, इंगा झज्जर जुज्जर साइड के थे।
आप लोगों को कैसे पता चला कि यहाँ बिल्डिंग गिरी, कोई धमाका हुआ या क्या?
धमाका होए तो हम यहाँ बैठे थे जब धमाका हो रहा था, जब हम भाग गए इंगाना आए हैं, जब बुज्जी जब देखे बाढ़ आदमी दब रहा थे, लिकाड़ने की कोशिश करे फिर लिकड़े ना, फिर मशीन चलाई जब लिकाड़े गए।
तो पुलिस और एनडीआरएफ की टीम यहाँ पे आ गई थी?
सब सारी थी यहीं।
तो कितने घंटे ऑपरेशन चला?
चौबीस घंटे।
तो टोटल चार लोग थे।
परसों हाँ परसों पड़ी थी ये, परसों ते कल शाम को ही ख़त्म हुई है। छः बजे पड़ी थी परसों शाम ने, पाँच शाम ने छः साढ़े छः बजे ये बंद हुई है। ये चारों आदमी काटे जब।
सर लगभग सात बजे का टाइम था, एकदम इसमें बिल्डिंग में एक धमाका उठा, एकदम गिर गई एक साथ, एकदम ताश के पत्ते उतरे, एकदम ही गिर गई। उसके बाद हमने वहाँ सौ नंबर पर कॉल कर दिया था, पुलिस वगैरह जब तक तुरंत ही पहुँच गई थी और फायर ब्रिगेड वगैरह भी। फिर थोड़ी देर बाद एनडीआरएफ की टीम वगैरह पहुँच गई थी। उसके बाद इसका रात का काम चलेगा, बचाव कार्य चलना शुरू हुआ। इसमें तीन कैजुअल्टी हुई है, एक बच गया, वो आई सी एडमिट है वहाँ गुड़गांव सिविल हॉस्पिटल में, और तीन लोगों की यहाँ पर यहीं डेथ हो गई थी उनकी। टोटल इसमें चार थे मतलब बंदे, बाकी निकल चुके थे कल। वो इसमें वैसे तो लोग टोटल आदमी तो बीस पच्चीस रहते हैं, लेकिन शनिवार को यहाँ से लोग निकल जाते हैं, एतवार छुट्टी होती है, सोमवार को फिर यहाँ पे आते हैं। इसलिए यहाँ पर नहीं और बड़ा हादसा होना था ये। इसमें काफ़ी बंदे रह रहे हैं और इसकी हालत काफ़ी दिनों से ख़राब चल रही थी बिल्डिंग की। इस पर अंदर सेटरिंग तक खड़ी कर रखी थी वो। हाँ, इस वाले कोने पे तो इसमें सेटरिंग लगी हुई थी और इसकी हालत ठीक नहीं थी इसकी।
तो यहाँ पर कितने लोग रहते थे और किस चीज़ की कंपनी थी ये?
ये सर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का ये वेयर हाउस है, ये इन्हीं का यही है, इसी मालिक का जिसकी ये थी, इसी का ये है, वे इन्हीं का ही जो लेबर वाले वो जो रहते थे, ड्राइवर या लेबर जो भी थे, गार्ड वगैरह वही रहते थे यहाँ पे।
अच्छा,
हाँ, जो वेयर हाउस में काम करते थे वही लोग रहते थे।
तो अंदर जब बिल्डिंग गिरी तो बाइक, कार वगैरह भी कुछ थी या क्या क्या चीजें थे?
हाँ, यहाँ पे खड़ी चार पांच इसमें बाइक भी खड़ी थी और गाड़ी तो नहीं थी, गाड़ी गाड़ी एक साइड में रास्ते से निकल रही थी, उसके ऊपर पड़ा बोनट वगैरह पे, जो एकदम जैसे गाड़ी यहाँ रास्ता है गाँव का और ये शमशान घाट है गाँव का ही, तो उस तरफ ने गाड़ी निकल रही थी, उसके ऊपर पड़ा। और यहाँ जो बाइक थी वो वो आ गई दिक्कत। एक जो आदमी था वो वैसे उसने जैसे ईंटें वगैरह गिरनी शुरू तो वो भाग गया भी, लेकिन वो जिन्ने में ही रहेगा, वहीं मर गया, फिर वो जिन्ने में दब गया, यानी वो भी बच जाता है। एक और ऑपरेशन चला सर, ये सात बजे ये हादसा हुआ था, ये मान लो आप साढ़े सात बजे काम शुरू होगा था और अगले दिन जाके सुबह चार तीन चार बजे लगने मिटा जाके।
कितने घंटे चला ऑपरेशन?
हाँ जी, पूरी रात। हाँ, यहाँ पर हमारा वो ए सी पी साहब है वीर सिंह, वो भी विधायक जी भी सब पूरी रात यहीं रहे, डी सी साहब भी आ चुके थे। हाँ, पूरा प्रशासन ने पूरी मदद करी है, नहीं कोई कोताही हुई। तो जब जब की जब जैसे कॉल हुई है हमने, उन्होंने तकरीबन सभी जगह विधायक जी ने भी कॉल कर दी थी और डीसी साहब भी यहीं आ गए थे, पूरा रमला फमला यही था, सेकंडों के हिसाब तो काम हुआ सारा वैसे। हाँ, प्रशासन ने को, कोई कोताही नहीं बरती। थोड़ी सी एनडीआरएफ की टीम आ गई थी, उसके बाद तो जब की जब ऑपरेशन चालू होगा था।
हमने आसपास के लोगों से बातचीत की और उनसे जाना तो उन्होंने बताया कि ये बिल्डिंग काफी पुरानी है और बहुत ही ज्यादा बुरी हालत में थी। बारिश होने के कारण ये बिल्डिंग यहाँ पे ढह गई, जिसके बाद लोगों ने पुलिस को सूचित किया। उसके बाद जब पता चला कि यहाँ पे चार लोग इसके नीचे मलबे के नीचे हैं तो एनडीआरएफ की टीम को बुलाया गया, रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया, जो कि रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत ही लंबा चला। उसके बाद यहाँ से जो लोग हैं उनको निकाला गया, जिसमें से तीन लोग जो हैं वो मृत पाए गए और एक व्यक्ति को नागरिक अस्पताल में पहुंचाया गया। इसके बाद हरियाणा सरकार ने जितने लोगों की मृत्यु हुई है उनको दो-दो लाख रुपए और जो व्यक्ति घायल हुआ है उनको एक लाख रुपए का मुआवजा देने की बात कही है। Haryana News के लिए मृदुल यादव की रिपोर्ट।